Hello Dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel enjoy your life पर। इस वीडियो में बात करेंगे ipl के इलेवंथ मैच की, जो कि है Rajasthan Royals versus Delhi Capitals. Rajasthan अपने दो में से एक मैच जीत कर आ रही है और दूसरा मैच भी लगभग लगभग जीत ही गए थे, लेकिन दिल्ली का हाल है बहुत बुरा, दो के दो मैच हार चुकी है और इस मैच में लगा है एक तगड़ा झटका। मिचेल मार्श भी बाहर हो गए हैं क्योंकि वो चले गए हैं वापस अपनी शादी के लिए। शादी है उनकी एक हफ्ते बाद, अगले हफ्ते वो वापस आएंगे इंडिया में। तो फिलहाल एक झटका उनके लिए और लगा है ऋषभ पंत के बाद। यहाँ पे थोड़ा सा वैसे ही दिल्ली स्ट्रगल कर रही है और अब मार्श के ना होने से एक तगड़ा उनको झटका और लगा है। सबसे पहले दोस्तों याद दिला दूँ, अगर आपने Telegram Group ज्वाइन नहीं किया हमारा तो कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम्स आपको यहाँ पे मिलेंगी टॉस के बाद, तो जाकर ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और सबसे ऊपर वाले कमेंट में दोनों जगह आपको इसका लिंक मिल जाएगा। बात करें अगर pitch report की तो देखिए मैच होगा गुवाहाटी में। गुवाहाटी में इस सीज़न का पहला मैच ऑलरेडी हो चुका है, जहां पे आपने देखा पंजाब किंग्स ने 197 बनाए चार विकेट के नुकसान पे और राजस्थान ने लगभग लगभग चेज कर लिया था, 192 बनाए थे सात विकेट के नुकसान पे। उस दिन हमने देखा था कि यहाँ पे जो ड्यू था वो बहुत ज़्यादा था। इवन पहली इनिंग में भी हमने अच्छा खासा ड्यू देखा था, लेकिन ये वाला जो मैच है ये डे में होगा, थ्री थर्टी स्टार्ट टाइम है, तो फिर उतना ड्यू देखने को नहीं मिलना चाहिए। हालांकि सेकंड इनिंग खत्म होते होते हो सकता है थोड़ा सा ड्यू आपको देखने को मिले। पिछले मैच में स्पिनर्स को मिले सिर्फ दो विकेट और पेसर्स को मिले टोटल आठ विकेट। उसके अलावा आप पूरा रिकॉर्ड देख सकते हैं, पुराने जो मुश्ताक अली के ट्रॉफी के मैचेस हैं वो भी देख सकते हैं और इंटरनेशनल का भी। तो ओवरऑल एक बैटिंग फ्रेंडली पिच रहनी चाहिए जिसमें अच्छा स्कोर होना चाहिए। हालांकि दिन का मैच है तो थोड़ा सा स्पिनर्स को हेल्प ज़्यादा मिलेगी और यहाँ पे वैसे भी पेसर्स के साथ साथ स्पिनर्स भी अच्छा करते हैं, तो स्पिनर्स को भी अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। ओवरऑल एक बैटिंग अच्छी बैटिंग पिच आपको देखने को मिलेगी जिसपे अच्छे स्कोर आपको देखने को मिल सकते हैं। राजस्थान के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो दोस्तों एक झटका इनको भी लग सकता है। पिछले मैच में आपको याद होगा बटलर ओपन होकर नहीं आए थे, आर अश्विन को ओपन करने के लिए भेजा गया था और वो इसलिए हुआ था दोस्तों क्योंकि बटलर की उंगली में विकेट कीपिंग करते हुए लगी थी चोट और उसके बाद लेकिन वो वन डाउन बैटिंग करने के लिए आ गए थे और बाद में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी संजू ने कुछ ऐसी इंजरी के बारे में बात नहीं की, तो इसका मतलब बटलर फिट हैं। बट अगर एक परसेंट उनकी उंगली में थोड़ा पेन वगैरह हुआ या स्वेलिंग आ गई हो मैच के बाद, तब हो सकता है उनको रेस्ट दिया जाए और तब उनके बदले जो रूट अवेलेबल हैं या फिर डेवन फरेरा साउथ अफ्रीका के वो भी ओपन कर सकते हैं। आ, लेकिन मुझे लगता है 95% आपको जो बट, जोस बटलर ही खेलते हुए दिखाई देंगे। तो फिलहाल हमने जो टीम बनाई है वो इनको लेकर ही बनाई है। अगर नहीं खेलते तो फिर अच्छा है, आपके लिए ईजी हो जाएगा, एक स्पॉट आप और किसी प्लेयर को ले पाएंगे। जोस बटलर के साथ जायसवाल करेंगे ओपन, फिर आएंगे Sanju Samson, Devdutt Padikkal, Shimron Hetmyer, Riyan Parag, R Ashwin, Jason Holder, Trent Boult, Yuzvendra Chahal और के एम आसिफ। ये रहेगी प्लेइंग इलेवन दोस्तों। पाडिकल का फॉर्म थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा ख़राब दिखाई दे रहा है। पिछले मैच में इक्कीस रन बनाए छब्बीस गेंदों का सामना करके, तो फिर थोड़ा सा टीम के लिए इनके वजह से टीम भी थोड़ा स्ट्रगल कर रही है और एक्चुअल में वो अपने आउट ऑफ द पोजीशन खेल रहे हैं। ओपन करते हैं तो अच्छा रहता है उनका प्रदर्शन, लेकिन ओपन यहाँ पे जायसवाल और बटलर को किसको हटाएंगे। देखिए अगर बटलर नहीं खेलते हैं तो फिर हो सकता है बटलर को पार्टिकल को इस मैच में चांस मिल जाए ऊपर आने का, लेकिन चांसेस बहुत ब्लिंक है, बहुत ज़्यादा कम चांसेस हैं। तो यहाँ पे बटलर को फिलहाल या तो यहीं खेलना पड़ेगा या फिर इनके पास एक ऑप्शन है कि पिछले मैच में ध्रुव जुरेल को लेकर आए थे, पंद्रह गेंदों में not out बत्तीस की पारी उन्होंने खेली थी, ज़बरदस्त सेटिंग की थी, तो वो एक यहाँ पे खेल सकते हैं। तब हेटमेयर को या रियान पराग को अब ऊपर खिला सकते हैं और जुरेल को फिनिशर एज ए यूज़ कर सकते हैं। हालांकि जुरेल तो आएंगे ही, पिछले मैच में चहल के बदले आए थे बैटिंग के टाइम पे, तो वो इम्पैक्ट प्लेयर तो आएंगे, लेकिन एक चांस ये भी हो सकता है कि आप पार्टिकल को बिठा दें और उनके बदले जुरेल को खिला लें। अगर लेफ्ट हैंडर की बात की जाए तो यहाँ पे टॉप फाइव में आपको तीन लेफ्ट हैंडर दिखाई देते हैं। बॉलिंग की बात की जाए तो देखिए यहाँ पे ज़बरदस्त बॉलर्स हैं इनके पास, होल्डर हैं, बोल्ट हैं, आर अश्विन है, चहल है, ये चारों अपने पूरे ओवर करते हुए आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा के एम आसिफ भी लगभग पूरे ओवर डालेंगे, अगर इनको ज़रूरत पड़ी तो फिर एक बॉलर ये मंगा सकते हैं इम्पैक्ट प्लेयर में और उससे भी बॉलिंग करा सकते हैं। हालांकि ये पांच जो बॉलर हैं यही अपनी पूरी बॉलिंग करके इस टीम से जाते हुए आपको मोस्टली दिखाई देते हैं। जॉस बटलर की बात की जाए, देखिए खेलेंगे तो मस्त पिक रहेंगे, इवन कैप्टनसी के भी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। ipl में चालीस का एवरेज है, जो ज़बरदस्त है। जायसवाल की बात की जाए तो देखिए पिछले मैच में मैंने ड्रॉप किया था, आ, लेकिन इस मैच में मैं लेना चाहूँगा इनको क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है और अच्छा करना चाहेंगे। पिछले पहले मैच में हमने लिया था 54 किया था, पिछले मैच में हमने ड्रॉप किया 11 पे आउट हुए थे। इस मैच में मुझे लगता है इनको हमें लेना चाहिए। एवरेज ipl में 24 का है, लेकिन इस पिच पे अच्छा कर सकते हैं और ओपन करेंगे। संजू सैमसन की बात की जाए तो मस्त पिक रहेंगे, जिस तरह की फॉर्म दिखाई है आपको अपनी टीम में ज़रूर लेना चाहिए और कैप्टनसी की भी अच्छी पिक रहेंगे क्योंकि विकेट कीपिंग भी करते हैं और वहाँ से भी आपको पॉइंट्स देते हैं। पार्टिकल की बात की जाए तो एक gl team में ट्राई कीजिएगा और सीधा कैप्टन वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। थोड़ी सी अपने अगर वापस लय प्राप्त करते हैं तो एक अच्छे प्लेयर हैं और अच्छा कर सकते हैं। स्पेशली अगर ऊपर से दो विकेट जल्दी गिर जाते हैं तो पार्टिकल एक बड़े इनिंग खेल सकते हैं। बात करते हैं शिमरॉन हेटमायर की। देखिए पिछले मैच में भी छत्तीस की पारी खेली, लेकिन काफ़ी डाउन में बैटिंग करते हैं। पिछले मैच में तो पराग को, पार्टिकल को, आर अश्विन को ओपन ही भेजा था, तो हेटमेयर की बारी आई थी सीधा सात नंबर पे, तो वो एक रिस्क ज़रूर रहता है। हालांकि पहले बैटिंग के केस में आप इनको थोड़ा ज़्यादा प्रेफर कर सकते हैं, सेकंड इनिंग के केस में आराम से इग्नोर कर सकते हैं। बात आएगी रियान पराग की, एक gl team में ट्राई कीजिएगा। आर अश्विन की बात की जाए तो देखिए ये इस मैच में एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकते हैं क्योंकि इनकी बैटल्स भी अच्छी बन रही हैं सामने वाले टीम के प्लेयर्स के सामने। और अब बैटिंग में देखिए पिछले मैच में ओपन कराया, ओपन तो नहीं कराएंगे, बटलर ही करेंगे, लेकिन बैटिंग में इनको प्रमोट कर सकते हैं, टीम इनके ऊपर भरोसा दिखा रही है, तो मुझे लगता है आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से ये पॉइंट कुछ दे सकते हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक की भूमिका निभा सकते हैं आर अश्विन। उसके बाद बात करते हैं जेसन होल्डर की, ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं, डेथ में भी बॉलिंग कराई थी इनसे, तो आपके लिए एक मस्त पिक रहेंगे पहले बॉलिंग के केस में और दूसरी बॉलिंग के केस में भी अच्छे पिक रहेंगे क्योंकि तब पहले बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे देंगे। बात करते हैं ट्रेंट बोल्ट की, मस्त पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलिंग कर रहे हैं और इस ग्राउंड पे भी अच्छा कर सकते हैं। थोड़ा मूवमेंट स्टार्टिंग के ओवर से मिल सकता है जहाँ पे अच्छी विकेट निकाल सकते हैं। ipl के अठहत्तर मैचों में बानवे विकेट हैं इनके नाम पे। चहल की बात की जाए तो ये भी इस ग्राउंड पे अच्छी पिक रहेंगे आपके लिए। देखिए यहाँ पे स्पिनर्स ने भी अच्छी खासी विकेट ली है और स्पेशली अगर आप देखेंगे तो डीसी की जो बैटिंग है वो थोड़ा सा मार्श के जाने से जो मिडल ऑर्डर है वो थोड़ा सा कमज़ोर और हो गया है, तो उसकी कमर तोड़ने के लिए मेरे ख्याल से युजवेंद्र चहल जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं और अच्छी विकेट, खासी विकेट ले सकते हैं। तो आपके लिए दोनों इनिंग में चहल बेस्ट पिक रहेंगे, स्पेशली सेकंड इनिंग में तो बिल्कुल मस्त पिक रहेंगे। के आसिफ की बात की जाए तो एक आध gl team में ट्राई कीजिएगा अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है तो। ध्रुव जुरेल यहाँ से देखिए इंपैक्ट प्लेयर खेलेंगे या फिर आरआर की पहले बैटिंग आती है तो पहले ही खेल लेंगे, लेकिन जीएल में ही ट्राई कीजिएगा। बात करते हैं बेंच प्लेयर की, तो यहाँ से आ, किसको मौका मिल सकता है, तो मैंने आपको बताया कि अगर एक परसेंट नहीं खेलते हैं, जॉस बटलर इंजर्ड ही रहते हैं, तब यहाँ से साउथ अफ्रीका के डेवॉन फरेरा को मिल सकता है मौका। आप देख सकते हैं टी ट्वेंटी के सैंतीस मैचों में बत्तीस के एवरेज से रन बनाए हैं और उसके अलावा इंग्लैंड के जो रूट भी यहाँ पे खेल सकते हैं, जो टी ट्वेंटी क्रिकेट के उतने ज़्यादा जानते हैं नहीं जाते, लेकिन उनको भी मौका मिल सकता है। एक भरोसेमंद खिलाड़ी हैं जो एक साइड से छोर पकड़ के टीम को आगे बढ़ा सकते हैं। बात करेंगे कुछ प्लेयर बैटल्स की। जोस बटलर की आप देख लीजिए, नोकिया ने चौवालीस गेंदों में दो बार आउट किया है, खलील अहमद ने उनतीस गेंदों में एक बार आउट किया है। मिचेल मार्श तो अब नहीं खेलेंगे तो उनका मत देखिए। कुलदीप के सैंतालीस गेंदों में दो बार आउट हुए हैं। बात करें यशस्वी जायसवाल की तो चौदह गेंदों में एक बार नोकिया ने आउट किया है, चार गेंदों में एक बार मिचेल मार्श ने, तो मार्श तो अब नहीं है। कुलदीप और पटेल को विकेट नहीं दिया है। संजू सैमसन की बात करें तो सत्रह गेंदों में एक बार नोकिया ने आउट किया, उसके अलावा साठ गेंदों में दो बार अक्षर पटेल ने आउट किया है। उसके अलावा सबको बहुत अच्छा खेला है। तो पार्टिकल की बात की जाए तो ग्यारह गेंदों में तीन बार नोकिया ने आउट किया, तो स्ट्रेट सीधा सीधा नोकिया से तो उनको जानलेवा खतरा है ही। उसके अलावा खलील की सिर्फ एक गेंद खेली उस पर भी उसको विकेट दे दिया है। उसके अलावा तीनों बॉलर को अच्छा खेला है। बात करेंगे डीसी की प्लेइंग इलेवन की, तो दोस्तों डेविड वार्नर के साथ ओपन करेंगे पृथ्वी शॉ, मिचेल मार्श यहाँ पे आपको तीन नंबर पे दिखा रहे हैं, लेकिन वो बिल्कुल नहीं खेलेंगे तो उनको टीम में लेने की सोचेगा भी मत। शादी हो रही है भाई उनकी, शादी करने नहीं जाएगा बंदा तो कब जाएगा, तो शादी करने गए हैं, यहाँ पे नहीं खेलेंगे। मोस्ट प्रोबेबली आपको उनकी जगह यहाँ पे ऊपर या तो रूसू वन डाउन आते हुए दिख जाएंगे, या फिर उनके मेरे को लगता है इस मैच में हो सकता है डीसी की टीम जो होगी वो पहले तीन ही फॉरेन प्लेयर के साथ में आपको खेलती हुई दिखाई दे। इसके अलावा यहाँ पे नोके तो नोकिया तो टीम में है ही, रूसू भी है और डेविड वार्नर भी है। अगर टीम लाना भी चाहेगी तो रोवमैन पॉवेल को ला सकती है, जो लोअर मिडल ऑर्डर में खेलेंगे और अच्छी हिटिंग कर सकते हैं, तो वो इनकी जगह यहाँ पे मार्श की जगह प्लेइंग इलेवन में आते हुए आपको दिखाई दे जाएंगे। तो मिचेल मार्श नहीं खेलेंगे। रूसू थोड़ी सी ख़राब फॉर्म में चल रहे हैं और अब रोवमैन पॉवेल की बात की जाए तो वो अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। तो पहले बैटिंग के केस में आपको ऐसा हो सकता है पंद्रह चौदह ओवर के आसपास विकेट गिरे तो रोवमैन पॉवेल ऊपर आते हुए हिटिंग करते हुए आपको दिखाई दें, तब आप उनको ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग की बात की जाए तो देखिए नोकिया, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, ये आपको मेनली पूरे ओवर डालते हुए दिखेंगे। इसके अलावा अगर बात की जाए तो देखिए अमन खान कुछ ओवर कर सकते हैं, मुकेश कुमार यहाँ से आपको अच्छे खासे ओवर करते हुए दिखेंगे और एक बॉलर ये ला सकते हैं फिर बाद में खलील अहमद को जब इनकी बॉलिंग आएगी तो वो चेंज ये कर सकते हैं।
डेविड वार्नर की बात की जाए तो देखिए पिछले दोनों मैचों में अच्छी पारी खेली है, हालांकि उस मोमेंटम में दिखाई नहीं दे रहे, उतनी तगड़ी हिटिंग नहीं कर रहे, थोड़ा सा संभल कर ही खेल रहे हैं, अपनी थोड़ी फॉर्म को तलाशते हुए दिखाई दे रहे हैं ऐसा लग रहा है। लेकिन फिर भी बड़े प्लेयर हैं और अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि इनको पता है मार्च भी नहीं है तो टीम टॉप ऑर्डर इनका बहुत मेन हो जाता है, तो फिर थोड़ा सा मुझे लगता है अपने विकेट को बचाकर खेलेंगे इस मैच में। आपके लिए सीवीसी की भी अच्छी पिक रहेगी। साथ में पृथ्वी शॉ इस मैच में स्पेशली मुझे लगता है इस पिच पे इनको अच्छा करना चाहिए। अब दो मैच में फेल हो गए हैं, थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर खेलना चाहिए, थोड़ा सा संभल के खेलेंगे और अच्छा करने की कोशिश करेंगे। इनके ऊपर भी प्रेशर होगा कि नीचे मार्च भी नहीं है अब, तो थोड़ा सा संभल कर मुझे लगता है खेलेंगे तो अच्छा कर सकते हैं। इस मैच में आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक रहेंगे, रिस्की रहेंगे लेकिन ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे। उसके बाद मिचेल मार्श नहीं खेलेंगे, मैंने आपको बता दिया। इनके बदले रोवमैन पॉवेल को नीचे जगह मिल जाएगी, तो सरफराज खान आ जाएंगे तीन नंबर पर, जिनको आप जीएल में ही ट्राई करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। मैं जो विकेट कीपिंग कराई थी वो पोरल से कराई थी पिछले मैच में, तो सरफराज खान विकेट कीपिंग करते हुए भी आपको फिर दिखाई नहीं देंगे। रोडली रोसो देखिए थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं आप, इनकी जो गोल्डन फॉर्म थी वो फिलहाल थोड़ी सी पीछे छूटती हुई नजर आ रही है और थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। फिर भी एक बड़े प्लेयर हैं, टी ट्वेंटी क्रिकेट के वर्ल्ड फेमस प्लेयर हैं, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पिच होगी ये अच्छी खासी बैटिंग फ्रेंडली पिच होगी, तो फिर आप इनको ट्राई कर सकते हैं। इस पिच पे इनके फॉर्म वापसी लेने के पाने के बहुत ज़्यादा चांसेस लगते हैं। बात करेंगे अभिषेक पोरल के, जो विकेट कीपिंग भी करेंगे यहाँ पे, पिछले मैच में भी विकेट कीपिंग की थी। GL team में ट्राई कीजिएगा एक आदमी तो ठीक है, ज़्यादा आप ट्राई मत कीजिएगा। अक्षर पटेल की बात की जाए तो पिछले मैच में देखिए छत्तीस रन की पारी भी है, तो बैटिंग से भी आपको पॉइंट देते हैं, बॉलिंग से भी पॉइंट देते हैं। इस ग्राउंड पे स्पिनर्स ने अच्छा किया है, तो मुझे लगता है एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आपके लिए, आपको अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी रखना चाहिए। अमन खान को एक आध gl team में ट्राई कीजिएगा, नोकिया आपके लिए मस्त पिक रहेंगे। पिछले मैच में दो विकेट निकाले और लगातार विकेट टेकिंग गेंदबाजी कर रहे हैं। तेईस मैच में ipl के फोर्टी थ्री विकेट निकाले हैं, आपके लिए एक मस्त पिक रहेंगे। कुलदीप यादव को भी आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, थोड़े से रिस्की रहेंगे लेकिन एक ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे, कभी भी ज़्यादा विकेट से निकाल सकते हैं। मुकेश कुमार की बात की जाए तो देखिए आप एक आध gl team में ट्राई करेंगे तो बेटर रहेगा। खलील अहमद को आप ट्राई कर सकते हैं, पहले बॉलिंग आएगी तो आपको प्लेइंग इलेवन में ही ये खेलते हुए दिखेंगे और तब आपके लिए एक अच्छे पिक भी रहेंगे, क्योंकि डेथ में बॉलिंग करते हैं और आपको अच्छी खासी विकेट ये निकाल के दे सकते हैं, विकेट टेकिंग बॉलर हैं। आप देख रहे हैं ipl के पैंतीस मैचों में पचास विकेट लिए हैं। यहाँ से देखिए रोवमैन पॉवेल, मिच मार्श की जगह टीम में आपको आते हुए दिखेंगे, जो अच्छी फॉर्म में आप देखेंगे पिछले पाँच मैच का जो उनका रिकॉर्ड है उसके अंदर चौंसठ की पैंतीस की दो इनिंग अच्छी खेली हुई है उन्होंने। इसके अलावा अगर इंडियन बैटर को खिलाना चाहें तो मनीष पांडे भी इनके पास अवेलेबल है। नीचे चलते हैं, आप देख लेते हैं कुछ प्लेयर बैटल्स। तो वार्नर की देखेंगे पहले, बोल्ट के सामने पैंसठ गेंदों में दो बार आउट आउट हुए हैं, होल्डर की चौवालीस गेंदों में एक बार आउट हुए हैं, चहल की पचासी गेंदों में सिर्फ एक बार आउट हुए हैं और वन सेवेंटी के स्ट्राइक रेट से उनकी पिटाई की है। आर अश्विन की एक सौ अड़तीस गेंदों में पाँच बार आउट हुए हैं और वन सिक्सटी नाइन रन बनाए हैं। तो आर अश्विन को थोड़ा सा देखकर ज़रूर खेलेंगे।
पृथ्वी शॉ की बात की जाए तो बोल्ट की सिर्फ 25 गेंदों में तीन बार आउट हो गए हैं, तो ये खतरा तो बना रहेगा पृथ्वी के ऊपर कि बोल्ट उनका विकेट शुरू में ले जाएं। उसके अलावा दो बार इक्कीस गेंदों में चहल ने भी आउट किया है और आर अश्विन ने भी सात गेंदों में दो बार आउट किया है। तो पृथ्वी शॉ के ऊपर थोड़ी सी तलवार ज़रूर लटकी रहेगी, सिर्फ बैटिंग फ्रेंडली पिच है ये सोच के आप उनको टीम में ले सकते हैं। और दूसरा नीचे मिचेल मार्श नहीं है तो थोड़ा सा टॉप ऑर्डर के दोनों ही बल्लेबाज हो, चाहे वो वार्नर हो चाहे वो पृथ्वी शॉ हो, उनको पता है कि हमारा जो लोअर ऑर्डर है मिडिल वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो हमें थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके इन दोनों को खेलना होगा। तो वहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है दोनों अच्छा कर सकते हैं। बात करेंगे मिच मार्श की तो अवेलेबल नहीं है इस मैच में, बिल्कुल मत लीजिएगा। रिलू रुसो की बात की जाए तो बोल्ट की एक ही बॉल खेली उससे विकेट दे दिया, होल्डर की ग्यारह बॉलें खेली दो बार आउट हो गए, तो यहाँ पे थोड़ा सा सिचुएशन इनके लिए डाइसी ही नज़र आती है। और दोस्तों आपको पाँच हज़ार रुपये का गिव अवे जीतना है तो आप क्या क्या करना है, आपको पहली इनिंग के रन गेस करने हैं और साथ में अपना कुबेरा ऐप का यहाँ पे लिख देना है टीम नेम। याद रखिए इस मैच में कुबेरा का गिव अवे है तो आपको कुबेरा पे ही अपना टीम नेम जो है वो मेंशन करना है कमेंट के साथ। साथ में कुछ कंडीशंस हैं, देखिए आपको कमेंट एक ही बार करना है, साथ में वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को लाइक करना है तभी कमेंट करना है। इसके अलावा वीडियो को अपना कमेंट करने के बाद एडिट नहीं करना है और मैच शुरू होने से पहले पहले कमेंट करना है। मैच शुरू होने के बाद कमेंट करेंगे तो वो इनवैलिड हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं, बनाते हैं हमारी टीम। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं हमारी small league team. Wicket keeper section में बटलर और सैमसन दोनों इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अगर बटलर खेलेंगे तो देखिए 95% बटलर खेलते हुए मुझे दिखाई देते हैं, सिर्फ 5% अगर चोट थोड़ी सी भी गंभीर हुई तब वो आपको ना खेलते हुए दिखाई दे, हो सकता है तब आपको सिर्फ सैमसन के साथ जाना है। बात करते हैं बैटिंग में, यहाँ पे देखिए वार्नर को मैंने लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है जायसवाल को, और यहाँ पे पृथ्वी शॉ पे भी फिलहाल मैं रिस्क ले रहा हूँ। एक बार फाइनल pitch report आ जाए तब मैं हो सकता हूँ यहाँ पृथ्वी शॉ को मैं हो सकता है ड्रॉप भी कर दूँ। इसके अलावा यहाँ से हेटमेयर भी आपके पास अच्छे ऑप्शन है, पा-, पार्टिकल अगर खेलते भी हैं तो थोड़ा सा जीएल में ही उनको ट्राई कीजिएगा और रुसू को भी। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए मिच मार्श का सिक्सटी एट परसेंट सिलेक्शन, लेकिन वो खेलने वाले नहीं है। अक्षर पटेल अच्छे पिक रहेंगे इस ग्राउंड पे, आपके साथ में रहेंगे जेसन होल्डर और आर अश्विन पे भी मैं फिलहाल रिस्क ले रहा हूँ, कंफर्म नहीं हूँ मैं, हो सकता है इनके बदले कुलदीप यादव को ले लूँ एक मेन स्पिनर, लेकिन फिलहाल मैं उनके साथ जा रहा हूँ। बॉलिंग के अंदर नोकिया और बोल्ट और चहल तीनों इंपॉर्टेंट पिक है। इसके अलावा कुलदीप यादव भी आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकती है। तो ये रहेगी फिलहाल हमारी टीम, जिसके अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो बटलर, वार्नर और संजू सैमसन तीनों आपके पास अच्छी पिक रहेगी। तो ये है फाइनल टीम हमारी फ़िलहाल के लिए। फाइनल करके रिपोर्ट आने के बाद, टॉस के बाद आपको दी जाएगी हमारे Telegram Group में, तो ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और सबसे ऊपर वाले कमेंट में दोनों जगह आपको इसका लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक बार नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।